जी नमस्कार में राहू धाकट हारमा दंद्रेलिष्ट आज हम बात करें ये पलबोर की आप देख सकते हैं मैं एपलबोर के बगीचे में खड़ा हूँ ये पोदे हमने आनंदर नर्सरी से लिये थे ये पोदा पिंग साल का हो गया है इसकी खेती के लिए हमें बहुत कम खट ढ़ला था उसके भाद हमने खूल भी इसमें खात के मामले में कोई भी खर्चा नहीं किया इसमें हाँ एक दो बार इस प्रैक किया था इतना शक्का इसपर किया था जिससे की इस पर इल्ली विल्ली नहीं आता है आप देख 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 दिख जा ये माल कितने अच्छे से स आप देखे कि सभी जबाब अच्छे से माल हुआ है और माल की क्वालेटी देखिए एक नमबर कर ये कम खचे की फसल है इसमें एक बार लगाने से मुनाफा मिलता है बोदे में माल बहुत अच्छा अगा तो बहुत ज़्यादा अपने को को इंकम मिलती है और इसमें बीमारी की बात करें तो इसमें बीमारी कुछ भी नहीं आती है बस एक बार अगर खुल सईस से भी जाएगा तो माल भी बहुत अच्छा सेट हो जाएगा देख लिजे आप ए और quality दीखिए आप ये quality बहुत शांदार है एक एपल बोर का वजन लगबग 100 ग्राम ह और खाने में भी बहुत मिठाएं टेश्टी है और विटामिन से भरपूर है आप देख लिके माल बहुत शांदार तरीके से सेट हुआ है यह बहुत कम खर्चे की फसले है मुनाफ़ा बहुत जादा देती है यह इसकी साइज अभी छोटी है पोदे की हाइट दिखिया यह प कि जढआ हँ माल बहुत व की आदा गलतादा है